BJP खुद को दलित हितैषी दिखाने की पूरी कोशिश करती है। BJP नेता चुनाव के वक्त कभी दलितों के घर खाना खाने जाते हैं तो कभी पीएम modi दलितों के पैर धोते हुए नजर आते हैं, लेकिन असल में BJP दलितों से नफरत करती है और इसका ताज़ा उदाहरण मध्य प्रदेश की BJP सरकार ने पेश किया है। MP की mohan yadav सरकार ने दलितों और आदिवासियों की भलाई के लिए आवंटित किए गए budget को मंदिरों और गौशाला बनाने पर खर्च करने का फैसला किया है। हिंदुस्तान टाइम्स की खबर के मुताबिक MP सरकार ने SC-ST सब प्लान का पैसा मंदिरों और गौशालाओं को विकसित करने में खर्च करने का फैसला कर लिया है। खबर के मुताबिक गौ कल्याण के लिए कुल दो सौ बावन करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, जिसमें से पिचानवे दशमलव सात छह करोड़ रुपए SC-ST सब प्लान से डाइवर्ट किए गए हैं। यानी BJP सरकार ने दलितों आदिवासियों की भलाई के लिए आवंटित किए गए पिचानवे दशमलव सात छह करोड़ रुपए को गाय की भलाई में खर्च करना चाहा, क्योंकि शायद उन्हें लगता है कि दलितों और आदिवासियों की भलाई से ज्यादा तो गाय की भलाई जरूरी है। शायद BJP सरकार को लगता है कि SC-ST के बच्चे पढ़ें, इससे ज्यादा जरूरी गाय और बछड़ों के लिए स्पेशल स्कीम बनाना है। BJP सरकार को लगता है कि SC-ST के बच्चों को मिड डे मील मिले, इससे ज्यादा जरूरी ये है कि गाय और उसके बछड़ों को ज्यादा चारा मिल सके। BJP की mohan yadav सरकार मानती है कि SC-ST के पक्के घर बनाने से ज्यादा जरूरी है कि गाय के लिए गौशाला बनाई जाए। तभी तो BJP सरकार ने SC-ST के हिस्से का पिचानवे दशमलव सात छह करोड़ रुपया गौ संवर्धन में डाइवर्ट कर दिया। BJP सरकार चाहती है कि दलित और आदिवासी स्कूल कॉलेज ना जाएं, बल्कि मंदिरों की दौड़ लगाते रहें। इसीलिए MP सरकार ने मंदिरों को विकसित करने के लिए SC-ST fund का पैसा डाइवर्ट किया है। जुलाई में पेश हुए budget में MP सरकार ने श्रीदेवी महालोक, सीहोर के सलकानपुर, सागर के संत श्री रविदास महालोक, ओरछा के राजा राम महालोक, रामचंद्र वनवासी महालोक, चित्रकूट और ग्वालियर में अटल बिहारी वाजपेयी स्मारक को विकसित करने के लिए एक सौ नौ करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे। लेकिन खबर है कि इस कुल एक सौ नौ करोड़ रुपए में से करीब आधा पैसा SC-ST सब प्लान से डाइवर्ट किया गया है, यानी करीब चौवन करोड़ रुपए SC-ST fund से इन धार्मिक स्थलों को विकसित करने के लिए दे दिया गया है, जबकि इस पैसे का इस्तेमाल SC-ST वर्गों की भलाई के लिए होना था। SC-ST सब प्लान से SC-ST के लिए पक्के मकान बनाना, SC-ST बच्चों को स्कॉलरशिप देना, SC-ST वर्गों को काम धंधा शुरू करने के लिए आर्थिक मदद देना और SC-ST के मोहल्लों में सड़क बनाना, लाइट का प्रबंध करना जैसे काम होने थे। लेकिन MP की BJP सरकार को ये सब काम फालतू लगते हैं, लगता है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, ये फालतू काम है और इस पैसों को उसने गाय और मंदिर पर खर्च करना ज़्यादा ठीक समझा। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दलितों और आदिवासियों की ज़िंदगी की BJP के लिए क्या कीमत है। SC-ST के लिए अलग से कोई स्पेशल पैकेज देना तो दूर की बात है, उनके लिए budget में जो पहले से आवंटित था, सब प्लान का पैसा था, वो भी उनके ऊपर खर्च नहीं करना चाहते। संविधान के अनुच्छेद छियालीस के प्रावधानों को लागू करने के लिए एसटी सब प्लान उन्नीस सौ चौहत्तर में और एससी सब प्लान उन्नीस सौ अस्सी में शुरू की गई थी, जो राज्यों को कमजोर वर्गों की शिक्षा और आर्थिक हितों को बढ़ावा देने की देखभाल करने का प्रावधान करती है। योजना के तहत केंद्र राज्यों को उनकी SC-ST सब प्लान्स को वित्त पोषित करने के लिए 100% विशेष सहायता प्रदान करता है, लेकिन बावजूद SC-ST सब प्लान के इस सारे पैसों की बंदरबाट हो रही है। MP से पहले कर्नाटक की कांग्रेस सरकार ने भी ऐसा ही किया। कर्नाटक ने अपनी कल्याणकारी योजनाओं को पूरा करने के लिए, अपनी चुनावी गारंटी को पूरा करने के लिए SC-ST सब प्लान से चौदह हजार करोड़ रुपए का डाइवर्जन कर दिया, उसको डाइवर्ट कर दिया, जिस पर खूब विवाद हुआ। तो एससी कमीशन ने कर्नाटक सरकार को नोटिस भेजा था। लेकिन क्या अब एससी कमीशन MP की BJP सरकार को नोटिस भेज पाएगा, ये सवाल खड़ा होता है, क्योंकि जो एससी कमीशन है उसमें BJP के ही लोग शामिल हैं, तो क्या वो BJP सरकार को नोटिस कर पाएगा, ये सवाल खड़ा हो जाता है। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में SC-SP यानी शेड्यूल का सब प्लान और टीएसपी यानी ट्राइबल सब प्लान के दिशा निर्देश योजना आयोग ने तैयार किए थे। इसके मुताबिक विभाग को SC-SP और टीएसपी के लिए निर्धारित पैसे को अलग रखना चाहिए ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि उनका किसी अन्य योजना में डाइवर्जन न हो और SC-SP और टीएसपी के तहत केवल उन योजनाओं को शामिल किया जाए जो SC-ST से संबंधित व्यक्तियों या परिवारों को सीधे लाभ पहुंचाती हों। लेकिन क्या गौशाला बनाने से दलितों को सीधा फायदा होगा या मंदिरों को विकसित करने से दलितों को कोई फायदा होगा? MP की mohan yadav सरकार कह रही है कि गौशाला बनाने और धार्मिक स्थलों को विकसित करने से इनडायरेक्टली SC-ST को फायदा होगा, लेकिन क्या फायदा होगा ये वो नहीं बता पा रही। इसे आप SC-ST वर्गों के खिलाफ नफरत भी कह सकते हैं, क्योंकि budget में तो मोटी-मोटी रकम का ऐलान कर दिया जाता है कि देखो हमने दलितों और आदिवासियों के लिए अलग से कितना पैसा दे दिया, लेकिन गुपचुप तरीके से, चोरी के तरीके से इस पैसे को दूसरे कामों में लगा दिया जाता है और वो भी उन कामों में जिनका दलितों या आदिवासियों से कोई लेना देना नहीं होता। ये सीधे सीधे SC-ST के budget की चोरी है और BJP सरकार एक चोर की तरह SC-ST का पैसा चुरा रही है। MP सरकार की चोरी का कड़ा विरोध होना चाहिए और SC-ST का पैसा उन्हें वापस लौटाना चाहिए। ऐसा करने वालों के खिलाफ केस भी दर्ज होना चाहिए। आपका इस बारे में क्या कहना है? SC-ST प्लान का जो पैसा है, सब प्लान का पैसा है, उसकी चोरी पर आप क्या सोचते हैं? कमेंट करके बताएं। आपसे अपील है कि वीडियो को शेयर करें क्योंकि बहुत ज़रूरी खबर है, सबको इसके बारे में पता होना चाहिए। आपसे अपील है द न्यूज़ बीक को सब्सक्राइब करें। वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी सी अपील।
साथियों, अगर आपको द न्यूज़ बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और News Beak Foundation के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak@yesbank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है news beak foundation, account number है 023588700000640। IFSC कोड है YESB0000235। Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place, दिल्ली।
आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें, टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें 8595794224 पर व्हाट्सएप करें।